जय माता दी दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख भेजिएगा। जय माता दी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि 2024 में देव उठनी एकादशी या प्रबोधनी एकादशी का व्रत कब रखें और साथ ही जानेंगे तुलसी विवाह के सही डेट मुहूर्त क्या है। और दोस्तों, साथ ही कुछ ऐसे उपाय मैं बताऊंगी आपको इस वीडियो में, अगर आप आर्थिक तंगी से परेशान है, व्यापार में उन्नति नहीं हो रही है और आपके घर में शादी के शुभ संयोग नहीं बन रहे हैं, तो अगर आप ये उपाय देव उठनी एकादशी के दिन कर लेते हैं तो आपकी सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी और आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहेगी। और साथ ही जानेंगे कि देव उठनी एकादशी के दिन हमें ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो तुलसी जी में और विष्णु जी में अर्पित नहीं करना चाहिए, नहीं तो बहुत ज़्यादा आपसे नाराज़ हो जाएंगे, क्रोधित हो जाएंगे। और अगर विष्णु जी और तुलसी जी आपसे नाराज़ हो गए तो आपकी पूजा पूरी तरह से असफल हो जाएगी। तो वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो जरूर पूरा देखिएगा और वीडियो जरा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए जान लेते हैं सभी महत्वपूर्ण बातें। दोस्तों, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को देव उठनी एकादशी, श्री हरि प्रबोधनी एकादशी या देव उत्थान एकादशी भी कहा जाता है। और इसी दिन भगवान विष्णु अपने योग निद्रा से चार महीने के बाद जागते हैं और सृष्टि का फिर से संचालन करते हैं। इस दिन ही चतुर्मास समाप्त हो जाते हैं और शुभ मांगलिक कार्यों की शुरुआत हो जाती है। दोस्तों, एकादशी के व्रत का विशेष महत्व है। यह व्रत भगवान विष्णु जी को समर्पित है। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की देव उठनी एकादशी को व्रत रखा जाता है और इसी दिन भगवान विष्णु के स्वरूप शालिग्राम और तुलसी माता का विवाह बड़े धूमधाम से पूरे भारतवर्ष में मनाया जाता है। दोस्तों, यह त्यौहार कहीं कहीं पे पाँच दिनों तक चलता है, एकादशी से लेके पूर्णिमा तक। तो दोस्तों, एक और ज़रूरी बात, अगर आप साल भर एकादशी का व्रत नहीं कर पा रहे हैं किसी कारणवश, तो आप सिर्फ एक ही एकादशी, देव उठनी एकादशी का व्रत रख के आप अपने जीवन में मोक्ष की प्राप्ति पा सकते हैं। भगवान विष्णु की कृपा, लक्ष्मी की जी की कृपा आपके ऊपर हमेशा बनी रहेगी। और चलिए दोस्तों, साथ ही जान लेते हैं कि अगर आप किसी कारणवश दिवाली नहीं मना पाए हैं तो आप एकादशी के दिन दिवाली भी मना सकते हैं और श्री गणेश जी, लक्ष्मी जी का आप अपने घर में पूजन भी कर सकते हैं। दोस्तों, का, किसी कारणवश अगर आप पूरे महीने भर में दीपदान नहीं कर पाए हैं तो इन पाँच दिनों में आप दीपदान भी कर सकते हैं। पूरे महीने के दीपदान आप पाँच दिनों के अंदर कर सकते हैं। इक्कीस दीपदान आप एक दिन में जला सकते हैं।
या इक्यावन दीपदान जला सकते हैं। जितने भी आप दीपदान करना चाहें तो इन पाँच दिनों में कर सकते हैं। दीपदान कहाँ कहाँ पे करना चाहिए तो आप तुलसी माता के नीचे कर सकते हैं, किसी मंदिर में जाके कर सकते हैं, गौशाला में कर सकते हैं। और कोशिश करें कि अगर आपके आसपास कहीं नदी तालाब हैं तो वहाँ पे जाकर आप दीपदान करें, क्योंकि तालाब नदी के किनारे अगर आप दीपदान करते हैं तो विशेष फल की प्राप्ति होती है। दोस्तों, इन पाँच दिनों में आप दान पुण्य भी कर सकते हैं। आप अपने समर्थ के हिसाब से, जो भी आपके समर्थ हो उस हिसाब से आप दान कीजिएगा। अन्न दान, फल दान, सोना दान, चांदी दान, जमीन दान, जो भी आप दान कर सकते हैं, क्योंकि जो भी आप इन पाँच दिनों में दान करते हैं सीधा सीधा आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी और सीधा आप वैकुंठ धाम जाएंगे और आपके ऊपर हमेशा विष्णु जी और लक्ष्मी जी की कृपा बनी रहेगी। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं कि अगर आपके जीवन में परेशानी है, आप व्यापार में उन्नति नहीं कर पा रहे हैं, आर्थिक तंगी से परेशान हैं, कर्ज से परेशान हैं और शादी के शुभ संयोग नहीं बन रहे हैं, तो देव उठनी एकादशी के दिन आप ऐसे कौन से उपाय करें कि सभी कार्य क्षेत्र में आप सफल रहें और हमेशा आपके ऊपर भगवान विष्णु जी और माँ लक्ष्मी जी की कृपा बनी रहेगी। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं कि देव उठनी एकादशी के दिन ऐसे कौन से महा उपाय आप करें। तो दोस्तों, सबसे पहला नंबर, अगर आप आर्थिक तंगी से, दिक्कतों से परेशान हैं तो देव उठनी एकादशी के दिन प्रातःकाल स्नान करके ब्रह्म मुहूर्त में भगवान श्री हरि विष्णु की पूरी श्रद्धा के साथ पूजा कीजिए और एक पान के पत्ते में ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः लिखकर सात बार, ग्यारह बार उनके चरणों में अर्पित करें। अगले दिन पान के पत्ते को पीले रंग के कपड़े में लपेटकर आप अपनी तिजोरी में रख दें। आपकी सभी परेशानियां, दिक्कत दूर हो जाएंगी। आपके घर में व्यापार में तरक्की होगी और सुख समृद्धि बनी रहेगी। नंबर दो, अगर आपके घर में किसी के भी विवाह में रुकावट आ रही है तो देव उठनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी को पूजा के समय दूध में केसर मिलाकर उनका अभिषेक करें और फिर पीले चंदन या हल्दी से उनका तिलक करें और श्री हरि विष्णु को पीले फूल, धूप, दीप, अगरबत्ती और पीली मिठाई या केले चढ़ाकर भोग अर्पित करें। ऐसा करने से अगर आपके घर में किसी के भी विवाह में रुकावट आ रही है तो वो दूर हो जाएगी और शीघ्र ही विवाह के योग बनेंगे। और अगर आप किसी भी प्रकार की मन्नत रखना चाहते हैं तो देव उठनी एकादशी के दिन पेपल, पीपल के पेड़ में सुबह जल चढ़ाएं और शाम को घी का दिया जलाएं और आप अपनी जो भी मनोकामना है बोले और अवश्य ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। भगवान विष्णु जी की कृपा आपके ऊपर हमेशा बनी रहेगी। अगर आप कर्ज से परेशान हैं तो आपको जल्दी ही मुक्ति मिलेगी। देव उठनी एकादशी के दिन सुबह में आप पीपल के वृक्ष में जल चढ़ाएं, शाम को घी का दीपक जलाएं और साथ ही विष्णु जी को 21 या इक्यावन या 101 तुलसी दल अर्पित करें। ऐसा करने से कर्ज से जल्दी ही मुक्ति मिलेगी, आर्थिक तंगी दूर होगी और आपके घर में व्यापार में धन धन की प्राप्ति होगी, सुख समृद्धि हमेशा बनी रहेगी। दोस्तों नंबर चार, विष्णु जी को आप ऐसी कौन सी चीजें अर्पित करें कि विष्णु जी आपसे अति प्रसन्न हो और आपकी सभी तरह की हर मनोकामना पूरी हो। तो दोस्तों देव उठनी एकादशी के दिन विष्णु जी को आप कमल का फूल अवश्य चढ़ाएं। इस दिन विष्णु जी को कमल का फूल जरूर अर्पित करें। कमल के फूल में भगवान विष्णु जी के साथ माता लक्ष्मी को भी अति प्रिय है। एकादशी के दिन श्री हरि विष्णु को कमल का फूल चढ़ाने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। भगवान विष्णु जी के प्रिय भोग देव उठनी एकादशी के दिन जरूर चढ़ाना चाहिए। भगवान विष्णु जी के प्रिय भोग केला, पंजीरी, पीली मिठाई, आंवला, श्रीफल, बेसन के लड्डू, बेसन की बर्फी, मालपुए, गुड़ और चने की दाल का भोग लगाने से भगवान विष्णु जी आपके ऊपर अति प्रसन्न होंगे और उनकी कृपा आपके ऊपर हमेशा बरसाते रहेंगे। आपके घर में हमेशा धन, दान, वैभव, सुख, समृद्धि हमेशा बनी रहेगी और सभी तरह की हर मनोकामना पूरी होंगी। तो दोस्तों चलिए साथ ही जान लेते हैं कि देव उठनी एकादशी के दिन तुलसी जी को कौन सी ऐसी चीजें आप अर्पित करें कि उनकी कृपा हमेशा आपके ऊपर बनी रहे, क्योंकि तुलसी जी महालक्ष्मी जी का स्वरूप मानी जाती हैं और अगर आप देव उठनी एकादशी के दिन आप इस इन सब चीज़ों को तुलसी जी में अर्पित करते हैं तो आपके घर में धन, वैभव, सुख, समृद्धि हमेशा बनी रहेगी, आपकी तिजोरी कभी खाली नहीं होगी। तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहला नंबर, पीले धागे में 108 गांठ बांधकर तुलसी जी में बांध दें। ऐसा करने से आपके घर में धन की कमी नहीं होगी और आपकी तिजोरी हमेशा भरी रहेगी, लक्ष्मी जी का हमेशा आपके घर में वास रहेगा। नंबर दो, देव उठनी एकादशी के दिन अगर आप तुलसी माता में लाल कलावा बांधते हैं, तीन बार घुमा के या पांच बार या सात बार आपको लाल कलावा घुमाकर बांधना है। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर हमेशा बनी रहेगी और आपकी सभी मनोकामना पूरी होंगी। दोस्तों नंबर तीन, आप अपने समर्थ के अनुसार देव उठनी एकादशी के दिन तुलसी माता को 16 श्रृंगार अवश्य चढ़ाएं। अगर आप 16 श्रृंगार नहीं चढ़ा सकती हैं तो 7, 5, 11 श्रृंगार की सामग्री और साथ ही लाल चुनरी चढ़ाएं। ऐसा करने से आपके दाम्पत्य जीवन में मधुरता आती है और वैवाहिक जीवन में जो भी समस्याएं हैं बहुत ही शीघ्र दूर हो जाती हैं। चलिए जान लेते हैं नंबर चार। दोस्तों देव उठनी एकादशी के दिन तुलसी के पौधे के सामने शाम को पांच दीपक घी के अवश्य जलाएं और जलाकर आरती जरूर करें।
ऐसा करने से आपके घर में धन की वृद्धि होगी, हमेशा घर में आपके सुख समृद्धि बनी रहेगी, लक्ष्मी जी का वास होगा, तिजोरी भरी रहेगी और आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। तो दोस्तों चलिए साथ ही जान लेते हैं कि देव उठनी एकादशी के दिन ऐसी कौन सी वो चीजें हैं जो हमें श्री हरि विष्णु जी को और तुलसी जी को अर्पित नहीं करना चाहिए। अगर आप भूल से भी अर्पित कर देते हैं तो वो आपसे नाराज हो जाएंगे और आपके जीवन में समस्याएं आ सकती हैं और आपकी पूजा असफल हो सकती है। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं, एकादशी के दिन तुलसी जी को जल अर्पित नहीं करना चाहिए, क्योंकि एकादशी तिथि भगवान विष्णु जी को समर्पित है। इस दिन तुलसी माता भगवान विष्णु जी को प्रसन्न करने के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। तुलसी माता महालक्ष्मी का स्वरूप मानी जाती हैं, इसलिए एकादशी के दिन भूल कर भी तुलसी जी में जल अर्पित ना करें। अगर आप जल अर्पित कर देते हैं तो तुलसी जी का व्रत खंडित हो जाता है और वो आपसे नाराज हो जाएंगी और आपके जीवन में समस्याएं आ सकती हैं और आपकी पूजा पूरी तरह से असफल हो जाएगी। दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि ऐसे कौन से तिथि और दिन है जिनमें आप तुलसी जी को जल अर्पित ना करें और साथ ही तुलसी जी के पत्ते भी ना तोड़ें। तो चलिए जानते हैं। तो दोस्तों रविवार, एकादशी, चंद्र ग्रहण, सूर्य ग्रहण, द्वादशी, अमावस्या, पूर्णिमा के दिन आपको तुलसी जी में जल अर्पित नहीं करना चाहिए और साथ ही तुलसी जी के पत्ते भी नहीं तोड़ने चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इन दिनों तुलसी जी भगवान विष्णु जी के लिए निर्जला व्रत रखती हैं, इसलिए इन दिनों तुलसी जी को तोड़ने से बचना चाहिए। साथ ही इन दिनों आप तुलसी जी में जल भी भूल कर भी अर्पित ना करें, नहीं तो अगर आप जल अर्पित कर देते हैं इन दिनों में तो तुलसी जी का व्रत खंडित हो जाएगा और वो आपसे बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाएंगी और आपके जीवन में समस्याएं आ जाएंगी, आपको समस्याओं का सामना करना पड़ेगा और साथ ही आपकी पूजा भी असफल हो जाएगी। तो खास तरह से आप इन बातों का ध्यान दें। और चलिए साथ ही जान लेते हैं कि आप ऐसी क्या एक चीज़ है अगर आप विष्णु जी को समर्पित करते हैं तो आपके ऊपर हमेशा विष्णु जी की कृपा बनी रहती है। तो दोस्तों जब भी आप भोग लगाएं विष्णु जी को तो तुलसी दल जरूर अर्पित करें, क्योंकि विष्णु जी को तुलसी दल अति प्रिय है और उनका तुलसी दल के बिना भोग अधूरा माना जाता है, तो इसलिए तुलसी दल जरूर अर्पित करें। अब चलिए जान लेते हैं साथ ही कि विष्णु जी को भोग में आप क्या चीज़ अर्पित ना करें। तो सफ़ेद भोग जो होते हैं विष्णु जी को अर्पित ना करें, उनको सभी जो भोग हैं पीले रंग के अर्पित करें। पीली मिठाई, केले आदि जो वीडियो में मैंने पहले ही बता चुकी हूँ आपको। तो दोस्तों चलिए साथ ही जान लेते हैं कि तुलसी जी को ऐसे कौन से भोग अर्पित करें जो उनको अति प्रिय हो और वो आपके ऊपर हमेशा खुश रहें, उनकी कृपा आपके ऊपर हमेशा बनी रहे। क्योंकि जो तुलसी माता है लक्ष्मी जी का स्वरूप मानी जाती हैं और लक्ष्मी जी को शहद का भोग अति प्रिय है। साथ ही खीर आप चढ़ा सकते हैं, खीर बतासे चढ़ा सकते हैं और पान चढ़ाना ना भूलिएगा, पान भी आप लक्ष्मी जी को अर्पित कर सकते हैं।
अगर आप उनके मनपसंद भोग चढ़ाते हैं तो आपसे वो अति प्रसन्न रहेंगी, आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहेगी, आपकी तिजोरी भरी रहेगी और आपके घर में कभी धन धन की कमी नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों, साथ ही अब जान लेते हैं सही डेट मुहूर्त की तुलसी विवाह कब है और एकादशी का व्रत आप कब रखें। दोस्तों, कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि का प्रारंभ हो रहा है सोमवार 11 नवंबर 2024 को दिन में दो बजकर इकतालीस मिनट पर। अगले दिन मंगलवार को 12 नवंबर को दोपहर में बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक एका तिथि रहेगी। उदया तिथि के अनुसार कार्तिक शुक्ल पक्ष देव उठनी एकादशी, हर प्रबोधिनी एकादशी का व्रत मंगलवार को 12 नवंबर को 2024 में रखा जाएगा और व्रत का पारण बुधवार 13 नवंबर को प्रातः काल छह बजकर पैंतीस मिनट से लेकर साढ़े आठ बजे तक आप कर सकते हैं। आप चाहें तो 10 बजे तक भी पारण कर सकते हैं। और दोस्तों 13 नवंबर को तुलसी विवाह संपन्न किया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो जरा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर ऐसे ही मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।